हेलो एवरीवन वेलकम बैक टो माई चैनल वर्शा वोंपेक और आइडिया आज के इस डियावाई को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक सीवी और एक डीवीडी ली है आप कुछ भी ले सकते हैं सबसे पहले हम इसे बीच से मार्क कर लेंगे उसके बाद हमें इसे कट कर लेना है हम यहाँ इसको सीजर की हैर्प से भी कट कर सकते हैं सीजर से भी एजिली कट हो जाता है हमने इसको दो पार्ट में कट कर लिया है इसके बाद मैं यहापे ले रही हूँ वॉल पुट्टी वॉल पुट्टी का हमें एक तिक पेस्ट बनाना है यानि कि एक डो तयार करना है हमें इसके लिए तो बहुत सादा पानी हमें एक दम से नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी हमें डालते वे जाना है और काफी थिक पेस्ट इसका तयार करना है तो यह देखिए मैंने एक डो तयार कर लिया है इसके बाद मैंने एक ट्रांस्पेरेंट शीट ली है इसके उपर हम अपने डो को लगाएंगे और रोलर पैन की हैलते इसको ठोड़ा सा रोल करेंगे पısशी स्टाइल से हम इसको रोल कर लेंगे अब इसके बाद जो सीडी हमनी कट की थी इसके उपर उसको हम लगा देंगे जो दोनों सीडी के बीच का गैप है वो हमें थोड़ा ही रखना है इसके बाद जो एक्स्ट्रा हमारा ये पुटी बच गया है, ये डौव बच गया है, उसको हम हम यह आपे uczर कि नहीं करना है, बहुत क्लो से हमें करना है थोड़ा सकल चूड़ते हुए हमें इसको कट करना है अब इसको हम one night के लिए dry होने के लिए छोड़ देंगे so completely dry होने के बाद मैं यापे इसको color कर लूँगी मैंने यापे yellow और orange color का use किया है आप अपनी choice के according कोई भी color यूज़ कर सकते है अंदर के side मैंने यापे orange color किया है बाहर मैंने फ्रेंट directly yellow color कर दिया था तो आप directly अगर ये वाला DIY बनाते हैं तो directly yellow मत कीजिए पहले white कीजिए दें उसके उपर ही yellow कीजिए paint को completely dry होने के बाद मैं यापे कुछ flower बनाऊंगी flower बनाने के लिए मैंने यापे red और pink color का use किया है आप चाहें तो और कोई भी color यूज कर सकते हैं और अलग टाइप के भी flower बना सकते हैं वो आपकी creativity के उपर depend करता है कि आप यहाँ पर क्या बनाना चाहते हैं मैंने बहुत दी simple से rose flower बनाने की कोशिश की है यहाँ पर आप चाहें तो यहाँ पर decoupage भी कर सकते हैं वो आपकी अपनी choice है कि आप यहाँ पर क्या बनाना चाहते हैं साथ में मैं यहाँ पर कुछ leaf भी बना लूँगी दोनों साइन मैंने same pattern बनाए हैं leaf को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर light green और dark green color का यूज़ किया है इसे हम completely ready कर लेंगे अपने पूरी cd के ऊपर मैंने इस type से ही कुछ बनाया है पूरे में सो यह रेखी यह मेरा completely हो गया है इसके बाद मैं यहाँ पर कुछ डोट कर दूँगी डोट करने के लिए मैंने यहाँ पर 3D outliner का यूज़ किया है क्योंकि मेरे पास red color का रखा हुआ था पहले से साथ में यहाँ मैं यहाँ नीचे की side में golden color कर दूँगी मैंने यहाँ पर metallic golden color यूज़ किया है क्योंकि इसका effect मुझे काफी ज़्यादा अच्छा लगता है अगर आप ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करना चाते तो नोर्मल एक्लेरी color का जो golden वाला color आता है उसको भी यहाँ पर कर सकते हैं सेम ऐसे ही मैंने यहाँ पर की side में भी अपने finger tip की help से कुछ यहाँ पर ऐसे golden color कर दिया है तो यह देखिए हमारा completely ready हो गया है और last में अपने पूरे artwork को protect करने के लिए हम यूज करते हैं वार्नेश तो वार्नेश की एक से दो code करने के बाद प्योरली हमारा waterproof हो जाता है तो इसी के साथ मेरा first DIY रेड़ी हो गया है चलते हैं आज की हमारे second DIY की तरफ इस DIY को बनाने के लिए मैंने आप एक MDF board लिया है जो कि मेरा एक पुराना photo frame था जो कि तूर गया था मैंने इसी frame की shape में यहाँ पे cut कर लिया है अब इसकी बाद में यहाँ पे लगा रही हूँ यह molded clay clay पे मैंने बहुत सारे DIY बनाए है friends जिनका link मैं आपको description box में दे दूगी सो जो मैंने यह frame की shape में इसे cut किया है मैं यहाँ पे इसे लगा दूगी clay पे work करना बहुत easy होता है friends और clay से जो भी हम DIY करते हैं वो बहुत ही अच्छे DIY बनते हैं हमारे अब इसे extra को हम cut कर लेंगे साथ नहीं मैंने यहाँ पे use किया है यह clay की जो टूल आते हैं वो आप चाहें तो किसी sharp object की अब इसे भी कुछ भी design यहाँ बना सकते हैं मैंने यहाँ पे बहुत simple का design बनाया है जो कि मैं almost अपने सारे DIY में बनाती हूँ अब इसके बाद मैंने यहाँ पे black और white कलर को mix करके यह gray कलर बनाया है जिसको हम यहाँ पे एक ही coating में हमारा बहुत अच्छे से finishing दे रहा है क्योंकि dark कलर में हमारी एक से दो बार में अच्छे finishing आ जाती है और MDF board में हम इसे use कर रहे हैं तो एक ही shade में हमारा बहुत कर रही हूँ यह chalk paint अब चाहे तो normal acrylic color भी use कर सकते हैं इसके लिए हमें यहाँ पे clay के बली हुए design के ओपर अच्छे से color फिल कर देना है इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है stencil जो कि मैंने itsy bitsy से लिया था अब मैं यहाँ पे painting knife की help से texture paste लगा दूंगी हमें पूरे frame के सवग्यान से लगाते हुए जाएंगे और एक side complete और dry होने के बाद यह हम दूसरी side apply करेंगे तो बाकी के frame पे भी मैंने पूरे पे यह वाला design बना लिया है इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ pearl का white color इसको हम अपने clay वाले design के ओपर sponge की help से लगा देंगे इसी के साथ हमारा second DIY भी ready हो गया है चलते हैं हमारे आज के third DIY की तरफ इस third DIY को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक MDF board लिया है जो कि also मेरा एक photo frame था इसको मैंने यहाँ पे फदर कट कर लिया है frame की shape में और अंदर वारले part को भी मैं यहाँ पे यूज करूँगी साथी में मैंने यहाँ पे डो का एक paste लिया है और इसको मैं इस टाइब की cutter की help से यहाँ पे cut कर लूँगी यह actually हमारे cake cutter आते हैं जिनको मैं यहाँ पे यूज कर ली हूँ इस टाइब का यह sunflower shape का है इसको हम यहाँ पे यह flower निकाल लेंगे बहुत ईजी ली निकल जाता है और बहुत ही सुन्दर flower बनते हैं हमारे इससे अब इसको मैं यहाँ पे अपने frame की ओपर फविकॉल की help से लगा लूँगी हमें यहाँ पे gently press करना है बहुत जादा हमें press नहीं करना है अब यहाँ पर फ्रेम के ओपर कहीं कहीं यह flower लगा लूँगी अगर आप चाहे तो यहाँ पे molded clay का भी यूज़ कर सकते हैं अब यहाँ पर फ्लावर बनाया था सेम इसी को मैं यहाँ पर अलग कर लूँगी और इसी की help से मैं यहाँ पर leaf बना हूँ तो leaf बनाने के लिए उनको stick करने के लिए मैं यहाँ पर फैविकोल का ही यूज़ कर रही हूँ सो बाकी के बच्चे हुए फ्रेम पे भी हम इस टाइप से इस पूरे design को complete कर लेंगे और dry होने के लिए हम इसे यहाँ पर रख देंगे यह completely dry हो गया है इसके बार मैं यहाँ पर दो कलर को यूज़ करके कलर बना रही है महरूर और ब्राउन कलर को मिक्स किया है मैंने यहाँ पर और इसको अपने पूरे फ्रेम के ओपर मैं यहाँ पर लगा दूँगी आप चाहे तो यहाँ पर sponge का भी यूज़ कर सकते हैं मैंने यहाँ पर कहीं कहीं पर brush का यूज़ किया है और कहीं कहीं पर sponge का यूज़ किया है फर्दर हमें एक step करने के बाद दूसरे step पे जाने के लिए थोड़ा सा टाइम रूपना पड़ता है साथ में ही मैंने इस फ्रेम के corner को भी यहाँ पेपर टेप की help से cover किया है इसके साथ में मैं ले रही हूँ ये maroon color का oon क्योंकि यहाँ पर जो beach का area जो दिख रहा था leaf के beach का area वो यहाँ पर थोड़ा सा खाली लग रहा था क्योंकि मेरी यहाँ पे oon जो ली है मैंने वो maroon color की है तो मुझे यहाँ पे दुबारा paint करने की ज़रत नहीं पड़ेगी अगर आप कोई और color की oon यहाँ पे है कुछ और macrum thread या कुछ और thread लेते हैं तो आप उसे पहले stick कर लीजेगा के साथ में मैंने इसको थोड़ा सा विंटेज लूप देने के लिए यहाँ metallic gold color यूज किया है जो कि मैं यहाँ पे dabbing sponge की help से यहाँ पे अपने flower की ओपर हलका सा डैप कर दूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ कि मैं यहाँ दूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ अब चलते हैं हमारे आज के फोर्थ ड्यायवाइ की तरफ इसवहले ड्यायवाइ को बनाने के लिए जो मैने फ्रीम कुट क्या था उसे के अंदर वाले बोर्ड को मैं यहाँ पर यूज करऊगी सबसे पहले मैं यहाँ पर बोड के उपर लगा दूँ ये जेसो जिसो को मैं यहां पे कोट अप्लाई कर दूँगी और इसको कम्प्लेटली ड्राइ हो कर लूँगी इसको कम्प्लेटली ड्राइ होने के बाद मैंने यहां पे रिकोपाज नेपकीन लिया है इसको मैंने यहां पे साइज मेजमेन कर लिय मैं इस पार्ट को ओपर की तरफ रखने वाली हूं इसलिए यहां पर शार्प है जिससे मुझे को भी फरक नहीं पड़ेगा इसके बाद यह थ्री प्लाइ आता है हमें सिंगल वन प्लाई को यूज करना होता है बाकी की दो प्लाई को हम यहां पर रिमूव कर लेंगे यह वाला जो पार्ट है वो मेरा नीचे की तरफ आएगा तो मैं इसको यहां पर टियर कर लूँगी अब जहें तो ब्रश से पानी लगा कर भी इसको इसलिए यहां पर रिमूव कर सकते हैं इसके बाद मैं यहां पर अप्लाई कर रही हूं मौनपोच ग्लू बेस में हमें ग्लू को बहुत अच्छे से लगाना होता है अब यहां पर लगाएंगे अपना नेपकीन तो नेपकीन को थोड़ा सामें केरफुली लगाना है यहाँ पे इस नेपकीन को लगाने के इन्मेन ये ट्रांस्पेरेंट शीट ही है तो आप कुछ इस टाइप से भी लगा सकते हैं ऐसा करने से हमारे कोई भी रिंकल्स और बबल्स हमारे टीशू में नहीं रहते हैं और काफी अच्छे से यहाँ पे स्टिक हो जाता है सिम ऐसे ही जो पार्ट हमारा बच गया है उसको भी हम यहाँ पे लगा लेंगे ये ट्रिक काफी अच्छी है इसको करने से हमारे जो टीशू है वो बहुत अच्छी से चिपक जाता है और कोई भी रिंकल्स हमारे नहीं रहते हैं साथ में शार्ट शिसर की हैथ जो पार्ट बच गया उसे हम कट कर लेंगे इसके साथ में हम यहाँ पे जो अपने नेपकीन में कलर दिया हुआता है उसको यहाँ पे मर्ज करते हैं मैं यहां पर brush का use कर रही हूँ और साथ में जो हमारे napkin का design दिया हुआ है उसको pass में थोड़ा सा merge करने के लिए मैं यहां पर daddy sponge का use कर रही हूँ यहां पर हम brush की help से करेंगे इसको थोड़ा अच्छे से यहां पर merge कर देंगे ताकि हमारे design जो है वो अलग ना लिखे इसी के साथ में मैंने यहां पर नाम की कुछ यह अलग-अलग font का print out निकाल लिया है साथ में मैंने यहां पर पीछे pencil लगा दी है इसको trace करने के लिए यह वाली tracing की technique काफी अच्छी है क्योंकि इसे कोई भी हमारा background वगरा पर कोई इसका effect नहीं आता है और हमारे जो design है वो भी अच्छे से यहां पर trace हो जाते हैं जैसे कि हम बच्छमन में करते थे सिक्का वगरा बनाने के लिए सेम वैसे ही हमें इसको यहां पर करना है क्योंकि जब भी हम dark color का carbon paper वगरा यूज करते हैं तो हमारा थमका impression आ जाता है इसको remove करना मुश्किल होता है तो यह देखिए यह आपको visible भी नहीं हो पा रहा है इत के बादे से trace कर दीचेगा अब चाहें तो यहां पर marker का भी यूज कर सकते हैं लास्ट में मैं यहां पर मोग पोच ग्लू के दोखोट अप्लाई कर दूँगी इसको पूरी थरह से secure बनाने के लिए और लास्ट में अप्लाई करेंगे वारनिश अपने पूरे अटवर को protect करने के लिए इसको हैंक करने के लिए मैंने जो हमारे carry bag आते हैं जो हमारे shopping bag आते हैं उन्हीं के यहां पर एक डोरी लेनी है और इसको पिछे stick करती है इसको हैंक करने के लिए सो आज का मेरा फोर्च डियावाई भी रेडी हो गया है अब चलते हैं हमारे आज के शिर्फ और लास्ट डियावाई की तरफ मैंने यहाँ पर एक फिश बनाई है और यहाँ पर ख्ले की टूल की हैश यह पर कुछ डिजाइन बना दीये है इस वहले पार्ट को मैं शूटने कर पाई जो डिजाइन मैंने बनाया है विश का बट यह बहुत ही इजी है आप इसको एसली बना सकते है साथ में इंस फिश को बनाते टायम अब यह तो आई वर माउफ के और एक शेट दे दी है, और इसको यहाँ पे कलर कर लेंगे. साथ ही मैं अभ इसकी यहाँ बनादूं ूज आई ब्लेक कलर से. इसी के साथ हमारा आज काई 5th DIY भी रेडी हो गया है आप इसको अपने प्लांटर वगरा में कहीं पे भी लगा सकते हैं साथ में मैंने निशे की साइडे कोल गया था तो स्टिक की हैल्प से आप इसको कहीं पे भी स्टेंड भी कर सकते हैं अजय कर सकते हैं